नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं spu update यूट्यूब चैनल। इन दिनों कोरोना के लेकर अच्छी खबर आ रही है। Maharashtra में सोमवार को कोरोना के ग्राफ में गिरावट दर्ज पाई गई है। पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के 3626 नए मामले सामने आए हैं, जबकि सैंतीस मरीजों की मौत हो चुकी है, जिसके बाद राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर चौंसठ लाख नवासी हज़ार आठ सौ पहुँच गई है और मृतकों की संख्या एक लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ ग्यारह हो गई है। यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग ने आज दी। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक पिछले 24 घंटे में राज्य में पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठासी लोग कोरोना से ठीक होकर घर लौट गए, जिसके बाद कोरोना से ठीक होने वाले की संख्या बढ़कर तिरसठ लाख सात सौ पचपन हो गई। राज्य में आज रिकवरी रेट सत्तानवे दशमलव जीरो नौ और डेथ रेट दो दशमलव एक दो प्रतिशत दर्ज किया गया। दोस्तों, वर्तमान में राज्य में सैंतालीस हजार छह सौ पंचानवे मरीजों का इलाज चल रहा है। वहीं तीन लाख तीन हजार एक सौ उनहत्तर लोग होम क्वारंटीन है और एक हजार नौ सौ तिरसठ लोग संस्थात्मक क्वारंटीन में है। आप सभी को बता दें, रविवार को राज्य में कोरोना के 4507 नए मामले और सड़सठ संक्रमितों की मौत हुई है। वही अच्छी बात आ रही है कि 5916 लोग कोरोना से ठीक भी हो गए। वहीं Mumbai शहर की बात करो, Mumbai नगर में पिछले 24 घंटे में तीन सौ उन्यासी नए मामले सामने आए हैं, जबकि पाँच मरीजों की मौत हो चुकी है। इसके अलावा 417 लोग कोरोना से ठीक होकर घर वापस चले गए। यहाँ आज रिकवरी रेट सत्तानवे परसेंट दर्ज किया गया। वहीं Mumbai में नए मामले आने के संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर सात लाख छियालीस हजार सात सौ पच्चीस पहुँच गई है। मृतकों की कुल संख्या पंद्रह हजार नौ सौ अट्ठानवे हो गई है। Mumbai में अब तक कुल सात लाख चौबीस हजार चार सौ चौरानवे लोग ठीक हो चुके हैं। फिलहाल Mumbai में तीन हजार सात सौ इकहत्तर मरीजों का अभी भी इलाज चल रहा है। तो दोस्तों, अगर ऐसे ही लॉकडाउन के नियमों का पालन किया गया तो बहुत ही जल्द कोरोना बिल्कुल खत्म हो जाएगा। ये एक अच्छी खबर निकल के आ रही है आम जनता के लिए। धीरे धीरे सारी चीज़ें शुरू की जाएगी। ऐसे ही Maharashtra Mumbai की सभी ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। धन्यवाद।